नमस्कार दोस्तों, Gyan Mind पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि toonme एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि toonme एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद सबसे पहले toonme एप्लीकेशन को सर्च करके अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। और उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि toonme एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक कार्टून फोटो एडिटर एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आप अपनी फ़ोटो ऐड करके अपनी फ़ोटो का कार्टून वाला जो है इफेक्ट लगाकर अपनी फ़ोटो को एडिट कर पाएंगे। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, अपने फ़ोन में एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे यहाँ पर हम अपने फ़ोन में एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ये एप्लीकेशन जो है आपके सामने ओपन हो जाएगी। और गाइज एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों बहुत सारे यहाँ पर हमें इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले टॉप इफेक्ट में देख सकते हो यहाँ पर टॉप वाले, उसके बाद ट्रेंडिंग वाले, उसके बाद रिसेंट वाले, ठीक है ना, तीन कैटेगरी यहाँ पर हमें मिलेगी। तो यहाँ पर हम टॉप वाली कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों बहुत सारे इफेक्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे। जिस भी तरीके का आपको फोटो एडिट करना है उस तरीके का आप जो फोटो सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना, उसी तरीके का आपका भी फोटो यहाँ पर एडिट हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम गाइस क्या करते हैं, ये वाली फोटो सेलेक्ट करते हैं। जैसे ये वाली फोटो मैंने सेलेक्ट कर ली। अब फोटो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, फोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगी। आपको अलाउ पे क्लिक करना है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपनी गैलरी के ऊपर क्लिक करना होगा। अपनी गैलरी के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपकी गैलरी से आपको फ़ोटो सेलेक्ट करने हैं, जिस भी फोटो को आप जो ऐड करना चाहते हो उसके अंदर, ठीक है ना, जिस भी तरीके का आपको फ़ोटो आपको जो है बनाना है वो फोटो यहाँ पर आप जो सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए एग्जाम्पल के लिए हम गाइस क्या करते हैं, ये वाली फोटो यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। तो ये वाली फोटो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक करेंगे तो फोटो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर हम टिक के ऊपर क्लिक करेंगे, इस एरो के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर हम जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। और गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर जो फोटो हम सेलेक्ट करेंगे, जैसी फोटो हमने सेलेक्ट की है वहाँ पर जो इफेक्ट हमने सेलेक्ट किया उसी इफेक्ट के तरह हमारी जो फोटो रहेगी वो भी एडिट हो जाएगी ऑटोमेटिकली, ठीक है ना। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर हमारी फोटो सक्सेसफुली एडिट हो चुकी है। जो फोटो हमने सेलेक्ट की थी उसी प्रकार की फोटो हमारी फोटो मैंने जो सेलेक्ट की थी वो फोटो यहाँ पर बन चुकी है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप फोटो को एडिट कर पाएंगे। उसके बाद इसे सेव करना है तो सेव भी आप कर पाएंगे। सेव के थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके इसे सेव टू डिवाइस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है सेव होने के लिए यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको सेव करने के लिए नीचे के साइड में देखते हो डाउनलोड वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फोटो हमारी गैलरी के अंदर जो है सेव हो जाएगी, ठीक है ना। यहाँ पर एड शो होगी तो एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर इमेज सेव्ड, यहाँ पर ये जो इमेज है हमारी गैलरी के अंदर जो है सेव हो चुका है। उसके बाद देखते हो यहाँ पर अगर आपको ये वाटरमार्क अगर आपको रिमूव करना है, toonme का लोगो रिमूव करना है तो इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर जो है प्रो वर्जन लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप जो है इसे प्रीमियम लेंगे तो यहाँ पर आपका जो वाटरमार्क रहेगा वो रिमूव हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ से हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर ये जो आइकॉन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसे जो है और भी एडिट करने का ऑप्शन जो है आपको मिल जाएगा, जैसे कि इसका बैकग्राउंड है वो रिमूव करना तो वो भी यहाँ से आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। इसके अलावा इसकी जो सेटिंग है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो होम पेज के ऊपर आने के बाद ऊपर की साइड में यहाँ पर थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर होम पेज के अंदर देखते तो बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। सेटिंग के अंदर आप अपना अकाउंट जो लॉगिन कर सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर स्टिकर्स भी देखने को मिलेंगे, समरी वाइब्स देख सकते हो, समर वाइब्स, उसके बाद दोस्तों ए आई अवतार्स, यहाँ पर जो और भी फीचर मिलेंगे और इसकी सेटिंग्स है वो भी यहाँ पर आप जो है देख पाएंगे। इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग इफेक्ट मिलेंगे जिसे यहाँ पर यूज़ करके आप अपनी फोटो को एडिट कर पाएंगे। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि ToonMe एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे।